अबर रोतक पिवानी रोड ते गुंटा कर दी ता नंगा नाज वेखानों मिले एथे पिंड पाली नेड़े बदमाशा ने एक लाड़ी नू गोलिया मार देते हैं तस देए के पिंड लब पाली नेड़े बदमाशा ने लाड़ी नू गोलिया मार देते हैं लेकिन जड़ी है कटना वापरी है किसना दिनाल एथे गुंडागर्दी जाये नंगा नाच वेखनों मिले आए के पिंट पाली नेड़े बदमाशा ने लाड़ी नू गोलियां मार दितियां लाड़ी दे कार नू ओवर टेक करके रोकिया थे फिर उस तो तेन गोलियां मारि उतर कर दोला और उनने जो ट्रेवर थे उसको उतार कर दूलन पर आए कर रोकर वाड़ी विर करकर उफरार हो गए जिस तरह से गटना सानी आई है जो गाओं का इसापला की लड़की के लड़का है उसके उपर ही इस दो आ रोख है कि उसके अलकुमू का प्रेम परसंग चल रहा था जिसको लेकर अभी फिलहाल पुलिस हर्माइल से टाट कर दी है अभी पुलिस ने दो लोगों को राउंड क कि अभी किया है अभी कहा ने जाज़ा लेकिन मुखा रोखी है जो वो भी फराद चल रहा है जी बिलकुल और जिसना दिनाल क्योंकि ये कटना वापरी है यकीना जड़ी कानून विवस्ता उस्ते भी सवाल या निशान कड़ा होंदा है कि आकर किस दिनाल एना बदमाशा जाने इस तरह कटना नूं अंजाम देता और सरयाम जड़ा है इस लड़की नू गोली मारी जी बिलकुल पानून विस्ता पर सवाल तो खड़ा ही होता है क्योंकि इस तरह से पुलिस दावा करती है कि जगे जगे पीस्यार आट की जना के लगाए जाती है लेकिन इस तरह स अंजाम देकर आरुप फरार हो गए और भी इस तरह से इस तरह सामने आई है तो यह कुछित देनाने वाले बात है क्योंकि गाउं के बीच बार्दा निकाल ते लेकिन जो लड़की है उसनों क्योंकि क्या जा रहे कि तिन गोलियां बजी हो किस तरह थी उसी हालत है जी वह पीजन के ट्रामा सेंटर में आईश्यू में हैं अभी उसके जो परेशन राद को एक गोली निकाल दीगी लेकिन अभी दो गोल इसके सरीर के अंदर हैं अभी वह जिनकी और मौत के भी दूर रही है तो क्या परिवारिक मेंबरा ने कुछ और इसनों लेकर बयान देता है कि पहला तो परशान करदा सी या की कुछ मामला सी परशान करा लिए ने कुछ परशान के जान करदी जानकार लिए सोजिसन अनाल इसे लाडिन गोलिया मारिया गया ने कुछ पुराना जड़ा है मामला प्रेम प्रसंगदा दस्या जा रहे हैं लेकिन तिन गोलियां वज्जिया ने इस कोड़ी नोवा फिलाल गंबीर हालत देविच साइलाज हस्पिटाल बेच चल रहे हैं जिसनों बचाउंडिया कोशना चल रहे हैं लेकिन फिलाल जड़ा मु